देखिए, कीचड़ की पोटली लिए घूमते हैं केजरीवाल साहब, जिस मर्जी पे उठाओ मुट्ठी भर के फेंक दो। माननीय केजरीवाल साहब जब दिल्ली सरकार में रहते हुए काम नहीं करते हैं तो उनसे क्या उम्मीद करी जाए। करोल बाग वाली रोड पे निकल आई है, इनका विधायक वहाँ से उनका है, पार्षद वहाँ पे, आप सड़कों पे ढेरों ढेर मलबा देख लेते हैं, जबकि करोल बाग एक वीआईपी एरिया है जहाँ से मूवमेंट रहती है, वीआईपी मूवमेंट रहती है। क्या अपेक्षा करेंगे आप ऐसे लोगों से?
दिल्ली में जहां MCD मेयर के चुनाव में अटकलें अब खत्म होती हुई नजर आ रही हैं और वहीं अब तिथि भी निर्धारित हो चुकी है, तो उस पर ज़्यादा चर्चा के लिए यहाँ पे बीजेपी के उम्मीदवार rekha gupta जी हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम, आ, क्या लगता है अब, क्योंकि अब मनोनीत सदस्य भी कहीं ना कहीं इसमें अब हस्तक्षेप नहीं कर पाएंगे, उसके बाद जो अब ये आम आदमी पार्टी एक तरीके से कहते हुए नजर आती है कि हमारा जो एक तरफा वोट हो चुका है अब, तो आप कैसे देखते हैं?
देखिए, जो वोट हैं MCD के वो तो गिने हुए वोट हैं, उसमें तो कहीं पे कोई दो राय ही नहीं है। हमारे जितने एल्डरमैन थे उन्हें लगता था कि उनका वोट होना चाहिए और हो सकता है, और इसके लिए वो खुद ही स्वयं ही आम आदमी पार्टी कोर्ट भी गई है और वहाँ से जो निर्णय आई है वो सबको मान्य है, हमें तो एटलीस्ट मान्य है ही। ये आम आदमी पार्टी की पॉलिसी है कि उनके फेवर में आ गया तो वो मान लेते हैं और उनके फेवर में नहीं आया तो वो कह देते हैं कि सब मिले हुए हैं, फिर मोदी जी भी कोर्ट से मिले हुए हैं, कोर्ट हमसे मिला हुआ है, हम उनसे मिले हुए हैं, फिर वो कुछ भी कह सकते हैं। परंतु हम वो लोग हैं जो कानून के प्रति अपनी निष्ठा रखते हैं, संविधान में अपनी आस्था रखते हैं और हमें जो कोर्ट ने कहा है हम उसको मानते हैं और हम बिल्कुल शुचिता के साथ में अपना ये चुनाव लड़ेंगे और रिज़ल्ट चाहे जो भी हो हम पूरी ताकत इसमें अपने चुनाव में लगाएंगे।
जी मैडम, वहीं आम आदमी पार्टी अ, कई अपनी कॉन्फ्रेंसेस में भी ये पहले कहते हुए नजर आई कि कांग्रेस कहीं पे अगर आप कांग्रेस को वोट देते हैं तो सीधा बीजेपी को जाता है, या ऐसे बहुत से आरोप लगाए। उसके बावजूद अब जब वो जहां पूर्ण बहुमत से आ जाते हैं वहां पे ये सब धरे के धरे रह जाते हैं वायदे।
देखिए, कहीं से कहीं तक भी आम आदमी पार्टी के किसी भी अ, वक्तव्य में कोई प्राण नहीं है। आज मैंने बताया ना, वो परिस्थितियों के हिसाब से बदलते रहते हैं। पहला जब हाउस बर्बाद हुआ तो उस समय उन्होंने कहा जी हम तो एल्डरमैन की शपथ नहीं होने देंगे। फिर दूसरे हाउस में वो मान गए कि शपथ होने देंगे, ठीक है, फिर हम वोट नहीं होने देंगे। फिर पहले कोर्ट में गए, फिर कोर्ट से वापस आ गए, उन्होंने अपनी पिटिशन वापस ले ली, फिर दोबारा कोर्ट चले गए। तो ये चीज़ें कहीं पे अगर दूसरी पार्टी जीत जाएगी तो ईवीएम में गड़बड़ है, ठीक है, कोर्ट ने आपके समर्थन में निर्णय नहीं दिया जो आपको सूट नहीं करता तो कोर्ट मिला हुआ है, तो वो कुछ भी बोल सकते हैं, उनके बातों में कहीं तथ्य नहीं होता और इसलिए मैं उनकी बातों पे गौर भी नहीं कर सकती। हम पहले दिन से जो बात कह रहे थे आज भी वही कह रहे हैं कि ये चुनाव जो है वो पूरी शुचिता के साथ में और पूरे के पूरे हम जिस मोटिव के साथ में करना चाहते हैं कि दिल्ली का विकास हो, दिल्ली की बेहतरी हो, हमारा एक ही ध्येय है, हमारा इसके अलावा कोई ध्येय नहीं है। क्योंकि माननीय केजरीवाल साहब जब दिल्ली सरकार में रहते हुए काम नहीं करते हैं तो उनसे क्या उम्मीद करी जाए। दिल्ली नगर निगम में वो क्या काम करने वाले हैं। आज आप देखिए ज़रा दिल्ली का दौरा लगाइए, वहाँ पे उनका विधायक भी बैठा है, उनका पार्षद भी बैठा है, फिर भी इतनी बुरी स्थिति उन वार्डों की और उन एरिया की। आप ये करोल बाग वाली रोड पे निकल आइए, इनका विधायक वहाँ से उनका है, पार्षद वहाँ पे, आप सड़कों पे ढेरों ढेर मलबा देख लेते हैं, जबकि करोल बाग एक वीआईपी एरिया है जहाँ से मूवमेंट रहती है, वीआईपी मूवमेंट रहती है। क्या अपेक्षा करेंगे आप ऐसे लोगों से? तो हमारा ध्येय केवल इसलिए जनता के काम हो, दिल्ली की बेहतरी हो, दिल्ली में विकास हो।
जी। वहीं आप देखेंगे कि लंबे अरसे से वो एलजी साहब को भी कहीं ना कहीं इसमें घसीटते हुए नजर आते हैं, अपने मुद्दों में उतारते हुए नजर आते हैं और उनका विरोध करते हुए नजर आते हैं।
देखिए, कीचड़ की पोटली लिए घूमते हैं केजरीवाल साहब, जिस मर्जी पे उठाओ मुट्ठी भर के फेंक दो। उनको ये समझ नहीं है कौन सा संवैधानिक पोस्ट है, कौन व्यक्ति संविधान के उच्च पदों पे बैठा है और क्या उनको बोलना चाहिए। वो स्वयं भी एक राज्य के मुख्यमंत्री है, क्या भाषा उनकी होनी चाहिए, क्या तथ्य होने चाहिए, उन्हें किसी प्रकार का कोई ज्ञान नहीं है। उनको खाली थूको और भागो, ऐसी राजनीति वो करते हैं और जो कि बहुत ही घटिया स्तर है। राज्यपाल एक संवैधानिक पोस्ट है, हर राज्य में राज्यपाल होता है, वो अपना काम कर रहे हैं, मुख्यमंत्री को अपना काम करना चाहिए। परंतु अगर वो चाहेंगे कि मेरे ऊपर कोई चेक एंड पोस्ट ही ना हो, मैं कुछ भी करूं, कहाँ से भी जो मर्जी पूरे सिस्टम का दुरुपयोग करूं, तो ऐसा तो संभव नहीं होता है। संविधान में हर एक के ऊपर चेक पोस्ट है और आपको उसको फॉलो करना पड़ता है। आज प्रधानमंत्री को बोलना होता है तो उसको संसद को जवाब देना होता है, संसद को जुडिशरी में जवाब देना है, तो हर व्यक्ति को जवाब देना है। इसलिए आप सोचें कि आपकी जवाबदेही नहीं होगी, ये गलत है।
जी मैडम, एक और सवाल जो आता है मेरा कि अभी संजय सिंह ने अपने ट्वीट के माध्यम से बीजेपी को जिताने के लिए कांग्रेस को बधाई देते हुए नजर आए, तो इसे आप कैसे देखते हैं कि ये
देखिए, अगला टारगेट उनका कांग्रेस है। वैसे तो मैं खुद भी मानती हूँ कि कांग्रेस को वोट डालना चाहिए। कांग्रेस अपना अगर नगर निगम में वोट नहीं डालती तो उनका जनप्रतिनिधि होने का दायित्व पूरा नहीं होता, उनको वोट डालना चाहिए। परंतु नहीं डालना ये उनकी अपनी मर्जी है, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तो अब उनको आम आदमी पार्टी के कहने से वो डालने वाले हैं कि नहीं डालने वाले, हमारे कहने से डालने वाले, ये उनकी अपना पॉलिसी मैटर है, उनकी पार्टी का मैटर है, इसमें हम कुछ कर नहीं सकते। अगर हम हमारी राय माने तो हम कहते हैं डालना चाहिए।
जी, वहीं उनके खुद के तीन जो सदस्य थे वो खुद उसमें से वॉकआउट करते हुए भी नजर आए।
देखिए, आम आदमी पार्टी को इसी बात का तो भय है कि ये सारे जो उनके निगम पार्षद है वो उनके पास हैं कि नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग उनसे नाराज़ हैं। एक तो शैली ओबेराय से वरिष्ठ बहुत सारे वहाँ पे लोग हैं जो कि मेयर की दावेदारी रखते थे, डिप्टी मेयर की दावेदारी रखते थे, परंतु उन्होंने किसी सीनियरिटी का, किसी एक्सपीरियंस को उन्होंने क्राइटेरिया नहीं बनाया और उसके बावजूद भी बहुत सारे लोगों को टिकट जो है उन्होंने खरीद फरोख्त करके दी, तो लोगों के मन में एक नाराज़गी है। और ये भी पता है उन्हें कि भी यहाँ पे उनके वार्ड के विकास कार्य उस स्पीड से नहीं हो पाएंगे, तो वो समझते हैं इस बात को और इसीलिए शायद वो चाहते थे कि चुनाव डिले हो।
जी।
बहुत बहुत।
तो जैसा कि आपने सुना rekha gupta जी से कि उन्होंने साफ तौर पर कहा कि आम आदमी पार्टी कितने भी अपने दावे लगा ले, कितने भी लालछन लगा ले, बावजूद इसके बीजेपी की सरकार ही बनेगी कहीं, क्योंकि उनका कहना है कि कहीं ना कहीं दिल्ली की जनता को मालूम है कि जो वहाँ पर अगर विकास है वो बीजेपी के माध्यम से ही हो सकता है। आपकी क्या है इस पर राय, हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। कैमरामैन पंचानन के साथ नवदीप शर्मा की रिपोर्ट, दिल्ली।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।